हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying चैनल पे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं IndiGo Airlines. जी हाँ दोस्तों, IndiGo Airlines जो कि भारत की बजट कैरियर एयरलाइंस कंपनी होने के साथ साथ भारत की सबसे बड़ी एयरलाइंस कंपनी है, जिसके पास 50% से भी ज़्यादा डोमेस्टिक मार्केट शेयर है। यहाँ पर आपको आज के इस वीडियो में बताएंगे कि IndiGo Airlines भारत के कौन-कौन से शहरों से अपनी फ़्लाइटों को चालू कर रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर IndiGo Airlines यहाँ पर भारत में 22 नई फ़्लाइटों की शुरुआत कर रही है। यहाँ पर पूरी जानकारी इस वीडियो में जानने वाले हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, इसके अलावा आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारे द्वारा दी गई लेटेस्ट जानकारी वाली वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो और सबसे पहले यहाँ पर जान लेते हैं कि IndiGo Airlines कौन-कौन से शहरों से अपनी उड़ानों को चालू कर रही है। सो फ्रेंड्स, इस लिस्ट में यहाँ पर जो पहला नाम है वो है IndiGo Airlines. यहाँ पर अगरतला से आइजोल से अपनी फ़्लाइटों को चालू कर रही है। IndiGo Airlines की ये फ़्लाइट जो है उड़ान सेवा के अंतर्गत रहेगी, जिसमें IndiGo Airlines को काफ़ी ज़्यादा छूट मिलने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर भुवनेश्वर पटना से भी IndiGo Airlines की नई उड़ानें चालू हो रही है। जयपुर बड़ोदरा का भी एक रूट है। चेन्नई और बड़ोदरा के बीच में भी IndiGo Airlines अपनी फ़्लाइटों को चालू कर रही है। इसके अलावा बेंगलुरु, शिरडी, पटना, कोची, इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर राजामुंद्री से तिरुपति के लिए भी ये साउथ में यहाँ पर फ़्लाइटें भी चालू कर रही है। आपको बता दें कि इन सभी लोकेशंस के अलावा IndiGo Airlines जो है कुछ और भी डेस्टिनेशन के लिए अपनी फ़्लाइटों को चालू करेगी, जिनमें कि कोलकाता, गया, कोची, तिरुवनंतपुरम, जयपुर, सूरत, चेन्नई, सूरत, इन जैसे लोकेशंस के लिए भी IndiGo Airlines अपनी नई उड़ानों की शुरुआत कर रही है। बात करें यहाँ पर IndiGo Airlines की ये फ़्लाइट कब से चालू होने वाली है, तो फ्रेंड्स अभी की जो रिपोर्ट निकल कर सामने आ रही है उसके अनुसार IndiGo Airlines 28 मार्च के बाद धीरे-धीरे इन सभी लोकेशन से अपनी फ़्लाइटों को चालू करने वाली है। फ्रेंड्स, इसके अलावा यहाँ पर डोमेस्टिक फ़्लाइटों से एक और बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है। उसके अनुसार जो लोग भी इस समय डोमेस्टिक फ़्लाइटों के माध्यम से ट्रैवल करने की सोच रहे थे, उन सभी लोगों का यहाँ पर फ़्लाइट का किराया थोड़ा सा महंगा हो गया है। बात करें यहाँ पर कितना महंगा हुआ है, तो जो फ़्लाइट का किराया पहले दो हज़ार रुपये का मिला करता था, अब वही फ़्लाइट का किराया आपको बाईस सौ रुपये का मिलेगा। इसके अलावा छः हज़ार रुपये का जो आपका फ़्लाइट का टिकट था वो अब आपको अठहत्तर सौ रुपये का मिलेगा, मतलब सात हज़ार आठ सौ रुपये यहाँ पर खर्च करने पड़ेंगे। आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पर भारत सरकार ने जो है फ़्लाइटों के प्राइस बैंड के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा रखी थी, मतलब कि एयरलाइंस कंपनियां अपने मनमाने तरीके से फ़्लाइट का किराया नहीं डिसाइड कर सकती थी। जिसके बाद यहाँ पर एयरलाइंस कंपनियों की तरफ से दबाव आने के बाद अब यहाँ पर सिविल एविएशन मंत्रालय ने इस लिमिट को बढ़ा दिया है, यानी कि इस लिमिट को टेन परसेंट लोअर बैंड पर और थर्टी परसेंट अपर बैंड के ऊपर लिमिट बढ़ा दी गई है, जिसके बाद अब आपका फ़्लाइट का किराया महंगा होने वाला है। लेकिन फ्रेंड्स, अच्छी बात यह है कि IndiGo Airlines यहाँ पर देश के कई ऐसे लोकेशन से अपनी फ़्लाइटों को चालू कर रही है जहाँ से अभी तक IndiGo Airlines अपनी उड़ानों को ऑपरेट नहीं करती थी। IndiGo Airlines के इन उड़ानों के चालू करने के बाद इन सभी एयरपोर्ट पर काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट होगी। साथ ही साथ यहाँ पर जो लोग ट्रैवल करने के सोच रहे थे फ़्लाइटों के माध्यम से, वो लोग भी अब यहाँ पर ट्रैवल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो यदि आपको अच्छी लगती है, एयरलाइंस की न्यूज़ यदि आप रेगुलर बेसिस पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं ऐसे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।